samajwadi party के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने मंगलवार को लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा में शामिल होते हुए कहा कि ऐसा लग रहा है कि हारी हुई सरकार सत्ता में है। जनता कह रही है कि ये चलने वाली नहीं, गिरने वाली सरकार है। अखिलेश यादव ने कहा कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का दिन देश की आज़ादी का दिन था, तो चार जून सांप्रदायिक राजनीति से आज़ादी का दिन है। इस चुनाव ने तोड़ने वाली राजनीति को और तोड़ दिया है, जबकि जोड़ने वाली राजनीति को और जोड़ा है। चलिए आइए सुनाते हैं अखिलेश यादव ने अपने भाषण में आगे और क्या कहा।
अध्यक्ष महोदय, मैं मॉडल ऑफ कंडक्ट जब चुनाव हुआ, लागू हुआ, उस समय मैंने देखा कि कुछ लोगों पर मेहरबान रही सरकार और कमीशन भी। कई मैं बहुत डिटेल में नहीं जाना चाहता हूं अध्यक्ष महोदय, लेकिन कहीं ना कहीं प्रश्न उस संस्था पे भी लगा है, और अगर उस संस्था पर प्रश्न लगा है तो लगाने वाली सरकार की वजह से लगा है। इसलिए अगर निष्पक्ष होगी वो संस्था तो न केवल हमारा लोकतंत्र स्वस्थ होगा, बल्कि हमारे लोकतंत्र और मजबूत दुनिया में दिखाई देगा। अध्यक्ष महोदय, E V M पे मुझे कल भी भरोसा नहीं था, आज भी नहीं भरोसा। मैं अस्सी के अस्सी सीट जीत जाऊं तब भी नहीं भरोसा। और मैंने अपने चुनाव में कहा था अध्यक्ष महोदय कि E V M से जीत करके E V M हटाने का काम करेंगे। न E V M का मुद्दा मरा है न जाएगा खत्म। जब तक E V M नहीं हटेगी हम समाजवादी लोग उस बात पर अड़ग रहेंगे।